2024 लोकसभा चुनाव को लेकर निर्वाचन आयोग अभी से तत्पर और तैयार दिखाई दे रहा है। Bihar में मतदाताओं की भागीदारी को कैसे बढ़ाया जाए, इसको लेकर निर्वाचन आयोग ने अभी से काम करना शुरू कर दिया है। दरअसल Bihar में कई बूथ ऐसे हैं जहां पर मतदाताओं की संख्या सर्वाधिक होती है, यानी वोटिंग परसेंटेज काफी ज्यादा होता है, लेकिन अधिकतर बूथ ऐसे भी दिखाई देते हैं जहां पर वोटिंग परसेंटेज बहुत कम हो जाता है। तो इन दोनों आंकड़ों को समझने के लिए अब निर्वाचन आयोग शनिवार से बेसलाइन सर्वे कराने जा रहा है। दरअसल Bihar में वोटरों की भागीदारी को बढ़ाने और अधिक से अधिक सहभागिता को लेकर निर्वाचन आयोग के तरफ से यह बेसलाइन सर्वे कराया जा रहा है। राज्य के 243 विधानसभा क्षेत्रों में सर्वे का काम 25 जुलाई तक पूरा कर लिया जाएगा। बेसलाइन सर्वे में हर विधानसभा क्षेत्र के 20 बूथों का चयन किया गया है। हर विधानसभा के 10 वैसे बूथों के मतदाताओं से फीडबैक लिया जाएगा जहां पर सर्वाधिक मतदान हुआ है। वैसे 10 बूथों के मतदाताओं से भी बात की जाएगी जहां कम मतदान होने की खबर है और उसके कारण को समझने की कोशिश की जाएगी। इसको लेकर मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी द्वारा जारी निर्देश राज्य के सभी जिला निर्वाचन पदाधिकारी सह जिला अधिकारियों को प्राप्त हो चुका है। सर्वे में पूछे गए सभी प्रकार के जवाब को बेसलाइन सर्वे ऐप पर अपलोड किया जाएगा। Bihar में लोकसभा चुनाव में मतदाताओं की कम भागीदारी को लेकर मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी द्वारा फीडबैक लेने के लिए यह बेसलाइन सर्वे कराया जा रहा है। इसमें हर बूथ के मतदाताओं से यह समझने की कोशिश होगी कि मतदाता सूची में नाम शामिल कराने के लिए लोग क्यों उदासीन रहते हैं, आखिर लोकसभा या विधानसभा चुनाव में मतदान कम क्यों होते हैं, इसको लेकर क्या-क्या बाधाएं हैं जिसके कारण मतदान कम होता है। सर्वे के दौरान वैसे समूह के मतदाताओं की पहचान करनी है जहां पर मतदाता सूची में नाम शामिल कराने और कम मतदान कराने वाले हैं। ऐसे समूहों के बीच संवाद को लेकर सभी प्रकार के अभियान को कैसे चलाया जाए जिससे मतदान बढ़े। सर्वे के दौरान मतदाता सहभागिता बढ़ाने को लेकर काम करने वाले समूहों की भूमिका की पहचान की जाएगी। अखबारों के माध्यम से होने वाले प्रचार प्रसार का मूल्यांकन किया जाएगा। मतदान को लेकर सामान्य मतदाताओं और खासकर युवा महिला मतदाताओं की मतदान में भागीदारी को लेकर कैसे प्रेरित किया जाए, सर्वे के दौरान सभी सूचनाओं का प्रोसेस करके आगे की योजना तैयार की जाएगी। मकसद है कि अत्यधिक मतदाता अपना नाम सूची में शामिल कराएं और सर्वाधिक मतदान का प्रतिशत बढ़े।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।